हेलो फ्रेंड्स, आज मैं करने वाला हूँ जीनिया फ्लावर प्लांट्स के seeds को कलेक्ट नेक्स्ट सीजन के लिए। तो यहाँ पे देखिए मेरा जीनिया फ्लावर जो मिक्स seeds हैं यहाँ पे ग्रो कर रहे हैं, इसमें रेड जीनिया है और येलो जीनिया है, काफ़ी सारी वैरायटी मेरे पास अवेलेबल है। तो यहाँ पे देखिए मेरे एक फ्लावर यहाँ पे ब्लूम्स करने के बाद सूख गया है और इसी फ्लावर्स को मुझे यहाँ पे तोड़ना है। इसी के अंदर हमारे जीनिया फ्लावर प्लांट्स के seeds होंगे। साथ ही देखिए मेरे पास यहाँ पे एक और फ्लावर्स यहाँ पे देखिए मेरे यहाँ पे ब्लूम्स करने के बाद अच्छी तरह से सूख गया है। अच्छी तरह से सूखने के बाद ही हमें इस फ्लावर जो को तोड़ना है और फिर इन फ्लावर से seeds को एक्सट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो से तीन अपने यहाँ पे फ्लावर्स को तोड़ लिया जो सूख गए हैं अच्छी तरीके से। अब देखिए हमें करना क्या है, अच्छे से इनको जो हमारे जो फ्लावर्स हैं उनसे seeds को एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद हमें दो से तीन दिन तक इनको धूप में से सुखाना है। उसके बाद ही हमें अपने seeds को यहाँ पे स्टोर करना है। स्टोर हमें ऐसी जगह करना है जहाँ पे नमी ना हो ताकि हमारे seeds ख़राब ना हो, या फिर ऐसी जगह आप स्टोर कर सकते हैं जहाँ पे एयर पास ना हो और उसके नमी ना मिल सके seeds को, जिससे हमारे seeds यहाँ पे हेल्थी रहेंगे नेक्स्ट सीजन के लिए। या फिर आप कोई यहाँ पे कागज़ का जो है लिफाफा होता है उसके अंदर स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद उसको किसी एयर टाइट बोतल के अंदर या फिर कांच की बोतल के अंदर आप इसको रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने seeds को यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लिया है और देखिए यहाँ पे seeds काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं हमारे जीनिया फ्लावर प्लांट्स के, तो हमें सिर्फ हेल्थी seeds का ही सिलेक्शन करना है क्योंकि हेल्थी seeds ही हमारे ग्रो करेंगे और जो हमारे अनहेल्थी seeds हैं उनको हमें बाहर निकाल देना है। तो मैं अब यहाँ पे दो से तीन दिन तक अच्छे से इनको धूप में सुखाऊंगा और फिर हेल्थी seeds को अलग करके स्टोर कर लूँगा। तो आप भी इसी तरीके से अपने seeds को कलेक्ट कर लीजिएगा। seeds कलेक्ट करने के बाद उनको स्टोर कीजिएगा जहाँ पे एयर पास ना हो या फिर नमी ना मिल सके seeds को, ताकि seeds हमारे हेल्थी रहे और नेक्स्ट सीजन में अच्छे ग्रो करें। तो यहाँ पे तरीका मैंने बता दिया है कि कैसे आपको जीनिया फ्लावर प्लांट के seeds को एक्सट्रैक्ट करना है और कैसे उसको आपको स्टोर करना है। सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस video में शेयर कर दी है। तो I hope दोस्तों आपको आज की video अच्छी लगी होगी। अगर video अच्छी लगे तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और video को शेयर करना ना भूलें। Thank you.